स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल CAREER TAK पे। मैं हूं आयुष और आज हम बात करेंगे zoology question bank TDC part-1 honours paer-2 के बारे में। आज हम इसका उत्तर जानेंगे। इसके पहले मैं TDC part-1 zoology question bank honours paper-1 का वीडियो अपलोड कर चुका हूं। उम्मीद है आप सब देख लिए होंगे। अगर आप, अगर आप इस चैनल पे नहीं हैं तो आप इस चैनल से जुड़िए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बिना टाइम गवाए हम स्टार्ट करते हैं। ये paer-2 का इकोलॉजी का है और इसका पहला क्वेश्चन जो है वो ecology term was coined by. Ecology term किसने दिया था? इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा हैकल, हैकल, हैकल हो जाएगा। और अर्नेस्ट हैकल इनका नाम है, बहुत जगह पर ई हैकल भी लिखा रहता है। सेकंड क्वेश्चन है the study of structure and function of nature and environment is known as. The study of nature and function of nature of environment, इसे कहते हैं इकोलॉजी। थर्ड क्वेश्चन है study of ecology of the individual is known as autecology, उसे हम ऑटोकोलॉजी कहते हैं। यहाँ पे एक और ऑप्शन में दिया हुआ है सिंकोलॉजी। सिंकोलॉजी उसे कहते हैं जैसे कि अगर हम किसी होल प्लांट और एनिमल का रिलेशनशिप के, रिलेशनशिप स्टडी करें तो उसे सिंकोलॉजी कहेंगे। और इकोलॉजी जो कि रिलेशनशिप बिटवीन लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में अगर स्टडी करें उसे हम इकोलॉजी कहेंगे। चौथा नंबर क्वेश्चन है the organism which can manufacture food substance from simple component water and carbon dioxide are called, from water and carbon dioxide are called, यानी कि वैसा जीव जो कि मैन्युफैक्चर करता है अपना फूड और, अ, सिंपल सिंपल सबस्टांसों से, जैसे कि पानी और कार्बन डाइऑक्साइड से, उसे क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं प्रोड्यूसर, उसे प्रोड्यूसर कहा जाता है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है the natural place of organism of और community is known as habitat. Six number question है which of the renewable exhaustable natural energy resources. Option है बायोमास, पेट्रोलियम, केरोसिन और कोयल। इसका आंसर हो जाएगा बायोमास। मुझे थोड़ा प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत है, मैं एग्जीक्यूटेबल नहीं अच्छा से बोल पाऊँगा, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। अगेन सेवन नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। According to Shelford's law of tolerance the organism wide environment factor tolerance limit so.
सल्फोर्ड्स लॉ जो है, एक लॉ दिए थे टॉलरेंस का, उसके हिसाब से the organism wide environmental factor tolerance limit क्या दर्शाता है, और ऑप्शन के हिसाब से देखें तो ऑप्शन है narrow distribution with low population, wide distribution with high population, narrow distribution with high population, wide distribution with low population. इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B number, wide distribution with high population size, seven का B. Eight number question, plants growing under direct sunlight known as, वैसे प्लांट जो कि डायरेक्ट सनलाइट के ऊर्जा में ग्रो करते हैं, बढ़ते हैं, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हेलियोफाइट्स, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। नाइन नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, plants growing under shade are known as, वैसे प्लांट जो कि छाया में बढ़ते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं स्कायोफाइट्स। नाइन्थ का भी हो जाएगा। Ten number question, which of the following require maximum energy, which of the following requires maximum energy, कौन से प्रोड्यूसर या कंज्यूमर या डिकम्पोजर हैं जिन्हें मैक्सिमम एनर्जी रिक्वायर होती है? तो टेंथ नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन होगा हो जाएगा प्राइमरी प्रोड्यूसर। प्राइमरी प्रोड्यूसर बहुत एनर्जी लेते हैं इन सब के मुकाबले अपने फूड प्रिपरेशन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the bottom area where population is less than respiration in the pond ecosystem is term as, उसे क्या बोलेंगे? उस, उसे बोलेंगे profundal zone. Twelve number question, which, which is not the characteristics of population? Option C, stratification. The ability of population to increase under ideal environmental condition is called, the ability of population under ideal environmental condition is called biotic potential. चौदह नंबर क्वेश्चन है select the non denitrifying bacteria. Denitri, non detri, non denitrifying bacteria कौन से हैं इसमें? तो इसमें जो है वो ऑप्शन दिया हुआ है सूडोमोनास, थायोबेसिलस, थायोबेसिलस डेंट्री, डेंट्रीफिकेंस और बेसिलस रोमोसस डी। इसका आंसर होगा डी। मेरा प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा डिफिकल्ट आता है, एक बार फिर आपसे हम माफ़ी मांगेंगे क्योंकि मुझे प्रोनाउंसिएशन में बहुत सारी दिक्कत आती है। आपको बोलेंगे मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उसका आप एक नोट्स तैयार कर लीजिए, या फिर आपके पास अगर पीडीएफ उपलब्ध है तो आप पीडीएफ से टिक लगा लीजिए या पीडीएफ को सेव करके रख लीजिए उसका उत्तर के साथ में। अगर आपने पीडीएफ डाउनलोड नहीं किया है तो हम आपको अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है वीडियो, जिससे आप आसानी से पता कर लेंगे कि वीडियो कैसे अपलोड किया जाए। सॉरी <laughs> मैं क्या बोल रहा हूँ, पीडीएफ, पीडीएफ कैसे डाउनलोड किया जाए।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन, कुछ भी मुंह से निकल जा रहा है यार, अभी तक खाना नहीं खाया है सुबह से। अभी देखो अभी बारह चौवालीस हो गया, अभी मैं यही काम कर रहा हूँ सुबह से। Fifteen number question, what is the name of feature that allow organism to survive the condition of its habitat? कौन सा फीचर है जो कि अलाउ करता है ऑर्गेनिज्म को सर्वाइव करने के लिए उसके हैबिटेट में रहने के लिए? तो पंद्रह नंबर का जो आंसर होगा होगा एडेप्टेशन। सोलह number, Shelford's law of tolerance is named after. Shelford's law tolerance किसके नाम पर दिया गया था? तो सोलह का आंसर हो जाएगा अर्नेस्ट। अर्नेस्ट हैकल भी था और अर्नेस्ट सेल्फोर्ड भी है। अर्नेस्ट हैकल सबसे पहले हम बताए थे, इसे ई हैकल भी कहते हैं, और यहाँ पे अर्नेस्ट सेल्फोर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नंबर पर बढ़ते हैं। Wide variety of living organism is called. Wide variety of living organism को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बायोडाइवर्सिटी। अठारह number question, animal adopt a similar state like a sleep to reduce their metabolic rate, it is called. Option है migration, transpiration and hibernation, none of the hibernation. Hibernation correct answer होगा। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, hyenas and vultures are omnivorous, carnivorous, herbivorous, scavengers. तो हाइनाज और वल्चर को वैसे कार्निवो कार्निवोरस में देखा गया है, लेकिन ये श्योर नहीं माना जाता है, बट करेक्ट जो इसका आंसर होगा वो होगा बी, स्कैवेंजर्स। उन्नीस नंबर का बी आंसर होगा। बीस, बीस नंबर का क्वेश्चन का आंसर पता करते हैं। Which of the following is the smallest artificial ecosystem that has sustained for long period. Twenty number question का जो है आंसर होगा वो होगा blossom pond, blossom pond. Twenty one, dash group of species exploits the abiotic and biotic resources in the same way. Twenty one का आंसर है वो होगा D, guild. Twenty two, which is या are the abiotic component of the ecosystem, soil, protein, carbon, इसमें से सभी, ऑल ऑफ these. अब एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट क्या होता है? बायोटिक कंपोनेंट मीन्स, एक मिनट, बायोटिक मीन्स, बायोटिक में आता है ना बायो, बायो मीन्स क्या होता है? लिविंग, बायो मीन्स होता है लिविंग। तो बायोटिक मीन्स होता है लिविंग, लिविंग थिंग्स, और ए बायोटिक यहाँ पे अगर ए लगा दीजिएगा तो नॉन यहाँ पे लगा दीजिए, ए बायोटिक रिलेटेड होगा नॉन लिविंग से और बायोटिक रिलेटेड होगा किसे? लिविंग से। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सॉइल, प्रोटीन और कार्बन, ये सभी क्या है, नॉन लिविंग है।
23 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The set of ecosystem is called. Set of ecosystem को क्या बोलते हैं? ऑप्शन है मेरा एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, बायोस्फीयर। इन तीनों में से कोई नहीं होगा क्योंकि 23 नंबर का जो आंसर है वो होता है बायोम। बायोम कहते हैं। Set of ecosystem is called biome. Note कर लीजिएगा, स्पेलिंग होगा बी आई ओ और एम ई, बायोम, बायोम बोलते हैं उसे। नेक्स्ट 24 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़े। Acid rain is a result of. Acid rain जो है वो रिजल्ट होता है सल्फ, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड का, जो कि एक्सेस अमाउंट, यहाँ पे ऑप्शन है option number C, excess amount of S O two and N O two. आपको याद रखना है एसिड रेन जहाँ होगा, एसिड रेन का क्वेश्चन जहाँ भी देखिएगा वहाँ पे अगर आपको ऑप्शन एस ओ टू और एन ओ टू दिख जाए आप वहीं पे टिक मार दीजिएगा, क्योंकि एसिड रेन एस ओ टू और एन ओ टू के कारण ही होता है, excess amount of S O two और एन ओ टू के कारण। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़े। The green house effect in the atmosphere is produce to. Green house effect क्यों होता है? तो इसका आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑब्जर्वेशन एंड रीइमिशन ऑफ या यस, इसका आंसर जो होगा वो ये हो जाएगा absorption and re emission of infrared radiation by the atmosphere. इसका आंसर ये हो जाएगा 25 का ये हो जाएगा, इंफ्रारेड का ऑब्जर्व करता है और रीइमिट करता है, इसी के कारण जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट एटमॉस्फेयर में प्रोड्यूस होता है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट सीरीज को लेकर। तो चैनल इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, आज के लिए टाटा बाय बाय।